हेलो दोस्तो वेलकम बैक तो माई चैनल तो दोस्तो काफी सारे Realme C31 यूजर्स यहाँ पे वेट कर रहे थिक उनके डिवाइज में Android 12 बेस्ट Realme UI 3.0 का Early Access Beta Update कब तक यहाँ पे देखने को मिलेगा इंडिया में तो finally Realme C31 डिवाइज में Android 12 बेस्ट Realme UI 3.0 का Early Access Beta Update आगे वीडियो में बताने वाला हूँ साथी इस बीट आफडेट को इस्टॉल करने के लिए आपके डिवाइज में कौन सा लेटेस्ट वर्दन होना चाहिए साथी की नूजर्स को इस बीट आफडेट को एफलाई करना चाहिए and key users को इस beta update को miss कर देना चाहिए इन सभी गवारे में आगे वीडियो में डीटेल में बताने वाला हूँ तो जानने के लिए वीडियो में तक बने रहे हैं तो दोस्तो सबसे बेले यहां पर बात कर लेते हैं Realme C31 device के Android 12 based Realme UI 3.0 Early Access beta update के बारे में तो इस beta update को install करने सब पहले आपको आपके device के setting solution में चले जाना है फिर software update में चले जाना है और वहाँ बर आपको आपके device को 8.35 के latest version में install करके रख लेना है तभी आपके device में Android 12 based Realme UI 3.0 का Early Access beta update देखने को मिलेगा अब दोस्तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप अपने device में कोई important work करते हो तो आपको ये beta update को बेलकुल ही miss कर देना है और आपको official update का यहाँ पे wait करना है क्योंकि इस beta update के बाद आपके device में hitting issue, battery drain, network issue, hanging issue जैसे काफी सारे problems देखने को मिल सकता है और इसके अलावा जीन users को realme UI 3.0 का early access beta update को apply करना है तो मैं आगे वीडियो में step by step बता देता हूँ तो दोस्तो सबसे पहले आपको setting solution में चले जाना है फिर software update में चले जाना है और वहाँ पर right corner में आपको setting option देखने को मिलेगा उस पर आपको click कर देना है और इसके बाद ही आपको trial version देखने को मिलेगा उसमें भी आपको click कर देना है फिर आपको early access देखने को मिलेगा उसमें भी आपको click कर देना है फिर आपको नीचे में continue का option देखने को मिलेगा उसमें भी आपको click कर देना है और इसके बाद आपके device के software update के section में Android 12 based Realme UI 3.0 का early access beta update देखने को मिल जाएगा, and इस update का size आपको 7GB के अंदर देखने को मिल जाएगा, बट दोस्तों इस beta update को install करने से पहले आपके device में जो भी important data है उसे आपको copy करके रख लेना है, क्योंकि इस update में कोई भी problem होता है तो आपका सारा data clear हो सकता है, इसके अलावा आपके device में इस update को install करने के लिए कम से कम 10GB की free memory होनी चाहिए, साथी आपका device 60% charge होना चाहिए, तभी जाकर आप अपने device में इस beta update को install कर पाएंगे, तो दोस्तो बस यह सभी latest update सामने निकल के आई थी, जो कि मैं आपके साथ इस वीडियो में share कर दिया हूँ, एंड ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, अच्छी लगी तो एक like जुरूर करे, चैनल मेंने हो तो चैनल को subscribe कर ले, बाकी दोस्तो आप चाहे तो मुझे ट्वीटर और इंस्टाग्राम दोनों में फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, बाकी मैं मिल टाप से किसी और वीडियो में तब तक के लिए जै हिन वन्दे मातर हैं,